बच्चों आज के लेक्चर में पढ़ेंगे हम दृढ़ पिंडों की घूर्णन गति क्या है, मतलब क्या अलग है घूर्णन गति में दृढ़ पिंडों की, ये जानते हैं, और कितने प्रकार की हो सकती है। तो सबसे पहले आप गति किसे कहेंगे, इस बात को थोड़ा सा विचार कीजिए। किसे कहेंगे गति? यदि कोई वस्तु अपना स्थान परिवर्तन कर रही हो या फिर उसका विन्यास बदल रहा हो, तो हम इस प्रकार से जो परिवर्तन हो रहा होता है, या दोनों हो रहा हो, क्या एक चीज, या तो स्थिति परिवर्तन हो रहा हो, ऐसे बढ़ रही हो, या उसका विन्यास यानी कि ओरिएंटेशन चेंज हो रहा हो इस तरीके से, या फिर दोनों हो रहा हो, तो हम कहेंगे कि वस्तु गति में है। जब केवल आपका ओरिएंटेशन चेंज हो रहा हो और अपना स्थान बदल रही हो, तो हम कहते हैं वस्तु घूर्णन गति में। थोड़ा देख लेते हैं चीजों को यहाँ पर। तो यही डेफिनेशन है, ये किसी भी वस्तु की गति उसकी स्थिति में परिवर्तन या उसके विन्यास में परिवर्तन या दोनों से समझी जाती है। अब यदि वस्तु का विन्यास परिवर्तित होता है तो क्या होता है, घूर्णन गति होती है। अब घूर्णन गति को थोड़ा सा और मैं डिटेल में मैथमेटिकली आप लोगों के लिए एक्सप्लेन करता हूं कि क्या मतलब है घूर्णन गति का, कैसे विन्यास को देखेंगे परिवर्तित होते हुए। तो थोड़ा सा देख लेते हैं बच्चों कि कैसे आपका जो है ये परिवर्तन होता है, है ना। तो बच्चों आप समझते हैं कि विन्यास में परिवर्तन यानी कि घूर्णन गति कैसे समझें। तो सबसे पहले हम इसके लिए क्या करते हैं, एक निश्चित रेखा लेते हैं या निर्देश रेखा लेते हैं, ठीक है। एक निर्देश रेखा आपके सामने है, थोड़ा सा इसे सीधा कर देते हैं। ये एक आपके सामने एक निर्देश रेखा है। निर्देश रेखा को बच्चों क्या बोलते हैं अपने लोग इंग्लिश में, इसे हम रेफरेंस लाइन भी बोलते हैं, रेफरेंस लाइन है। अब इस रेफरेंस लाइन को हमने बना लिया। अब क्या करना है जरा ध्यान से समझना। मान लो ये वस्तु है आपकी, ठीक है, ये अगर वस्तु है, वस्तु पर कोई भी स्थित दो कण ले लिए, मैंने ए और बी ले लिए, ये ए है ये बी है। अब ये वस्तु मान लीजिए गति में गई और यहां पे मान लो आपका ये फिर से, अब अभी थोड़ा सा आगे एक्सप्लेन करता हूं। अब मैंने इधर क्या करा बेटा, ए और बी को मिलाने वाली रेखा को लिया और इसको आगे बढ़ाता गया बढ़ाता गया बढ़ाता गया और देखा यह है इस निर्देश रेखा से थीटा कोण बना रही है। अब फिर से मैंने क्या करा, इस वस्तु को यहां पर मान लीजिए किसी प्रकार से गति में गई और ये आ चुकी है, अगेन दोबारा ए और बी को बनाया, जो ए यहाँ पर इनकी इस तरीके से थी और ए और बी मान लीजिए ये इस तरीके से एक दूसरे को मिला रहे हैं और इनको मिलाने वाली रेखा पुनः जो है अभी भी थीटा उतना ही कोण बना रही है। तो मैं कहूंगा कि वस्तु का विन्यास यानी कि ओरिएंटेशन चेंज नहीं हुआ और यहाँ पर वस्तु शुद्ध स्थानांतरण गति में है यानी कि प्योर ट्रांसलेटरी मोशन में है।
ये आपका प्योर ट्रांसलेटरी मोशन है बच्चों, शुद्ध स्थानांतरणीय गति है। ठीक, तो ओरिएंटेशन चेंज कैसे होगा? अगर ये रेखा जो है, अगर ये रेखा थीटा की जगह कुछ और कोण बनाने लगे तो हम कहेंगे कि बच्चों वस्तु का ओरिएंटेशन चेंज हो गया। मैं आपको बना के दिखाता हूं, ध्यान से देखिएगा कि अब कुछ इस तरीके की परिस्थिति है कि आपका जो ये है पिंड, ये आप मान लीजिए कुछ इस तरीके से गति करा है और ये इसका ए बिंदु हो गया, ये इसका बी बिंदु हो गया, ए बी को मिलाने वाली रेखा ये हो गई और इसको पीछे मिलाया तो अब ये देखिए ये थीटा कोण है, ये छोटा हो गया, ये फाई कोण है। आपको दिखाई दे रहा है कि थीटा जो है ये आपका बड़ा है फाई से, तो हम कहेंगे ये वस्तु जो है कि अब क्या शुद्ध स्थानांतरण में नहीं, बिल्कुल नहीं, इसका ओरिएंटेशन चेंज हो गया। आप ध्यान से देखें तो ओरिएंटेशन चेंज हो गया। यहाँ पर जो आपकी गति है बच्चों ये घूर्णन गति है, घूर्णन गति। एक बहुत महत्वपूर्ण बात समझ में आई। तो अगर हमें देखना है बच्चों की अगर कोई वस्तु गति में है, घूर्णन गति में है या शुद्ध स्थानांतरण गति में है, तो क्या करो, सबसे पहले वस्तु पर स्थित किन्हीं दो कणों को लो, उन दोनों को मिलाने वाली रेखा का देखो कोण एक निश्चित रेखा से। अब गति के दौरान अगर वो कोण जो है आपका परिवर्तित हो रहा है तो हम कहेंगे कि वस्तु आपकी घूर्णन गति में है। अगर बच्चों वो कोण परिवर्तित नहीं हो रहा है, यानी कि ओरिएंटेशन या विन्यास परिवर्तित नहीं हो रहा है, तो हम कहेंगे कि हमारी जो वस्तु है वो किस में नहीं है, घूर्णन गति में नहीं है, शुद्ध स्थानांतरण गति में है, जिसे हम बोलते हैं प्योर ट्रांसलेटरी मोशन। ठीक है, अब ये घूर्णन गति हो गई। अब घूर्णन गति के प्रकार क्या हैं और थोड़ा सा परिभाषा को देख लेते हैं ताकि आप लोग वो नोट्स में लिख सको। तो चलिए देखते हैं परिभाषा को थोड़ा सा। तो घूर्णन अर्थात विन्यास में परिवर्तन को वस्तु को किसी भी रेखीय विमा पर वस्तु पर खींची गई किसी रेखा द्वारा घूमे हुए कोण द्वारा समझा जा सकता है, जैसा कि यहाँ पर देखने को भी मिल रहा है बच्चों। अब हम बात कर लेते हैं कि घूर्णन अक्ष किसे कहते हैं, what is the axis of rotation. घूर्णन अक्ष क्या है इसके बारे में जानते हैं, तो इसको मैं आपको बताता हूं समझा के। तो आइए बच्चों देखते हैं घूर्णन अक्ष क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं ताकि आपको परिभाषा जो लिखी हुई है वो एकदम स्पष्ट हो जाए। मान लेते हैं ये कोई एक वस्तु है जो घूम रही है, ठीक है, ये मान लेते हैं घूम रही है, तो इसके ऊपर स्थित सभी जो कण होंगे बच्चों वो भी किस गति में होंगे, घूर्णन गति में होंगे, यानी कि वृत्ताकार पथ पर चल रहे होंगे। मान लेते हैं कि जो ये वाला कण है ये कुछ इस प्रकार वृत्ताकार पथ की गति पर, मतलब वृत्ता वृत्तीय पथ पर चल रहा होगा। जो बाह्य कण है वो भी किसी वृत्तीय पथ पर चल रहा होगा कुछ इस तरीके से, ये कुछ इस तरीके से वृत्तीय पथ पर चल रहा होगा, ये कुछ इस तरीके से वृत्तीय पथ पर चल रहा होगा बच्चों, यहाँ पर भी ये वृत्तीय पथ पर ही चल रहा होगा। तो इन सभी वृत्तीय पथों का एक केंद्र होगा। अब यह केंद्र किसी एक रेखा पर स्थित, हमने देखा कि ये सारे जितने भी वृत्तीय पथ थे, ये सारे के सारे वृत्तीय पथों का जो केंद्र है वह एक काल्पनिक रेखा पर स्थित है। ये रेखा है मान लेते हैं, जैसे ये है, ये केंद्र, ये केंद्र, ये केंद्र, ये काल्पनिक रेखा जिस पर इन सभी वृत्तीय पथों का केंद्रक स्थित होता है, इसे हम कहते हैं घूर्णन अक्ष। ये आपकी बच्चों हो गई घूर्णन अक्ष, जिसे हम कहते हैं axis of rotation, axis of rotation. ठीक है, तो यही परिभाषा यहां पे भी लिखी है, वह काल्पनिक रेखा जो दृढ़ वस्तु के घूर्णन के कारण, जो घूम रही है ये दृढ़ वस्तु आपकी घूर्णन के कारण सभी कणों द्वारा अनुसरित वृत्तीय पथों, यानी कि जितने भी इस पे कण थे, जिस वृत्तीय पथ पे चल रहे थे, वृत्तीय पथों के तल के लंबवत हो। अब देखो इस पे ऐसे ऐसे पार्टिकल गोल गोल घूम रहा है ऐसे करके, और एक्सिस आपके बीच में से पास हो रही है, तो उस तल के तो लंबवत है, जैसे यहाँ पे देखने को ही मिल रहा है। मैं एक बना के दिखा देता हूँ, ये ऐसे आपका तल है, तो ये जो काल्पनिक रेखा है वो तो तल के लंबवत है भाई, इसी पथ पर इस दृढ़ पिंड का एक कण ऐसे वृत्तीय पथ पर चल रहा है, तो ये बात हो गई। जिसके ऊपर सभी वृत्तीय पथों के केंद्र होते हैं उसे घूर्णन अक्ष कहते हैं। तो अभी हमने जाना घूर्णन अक्ष। बच्चों इस डायग्राम को बना लो, इस डेफिनेशन को लिख लो आप लोग। अब बच्चों पढ़ेंगे घूर्णन को समाहित करने वाली गतियां, यानी कि types of motion involving the rotation. ये कितने प्रकार की है? ये मुख्यतः तीन प्रकार की है, जैसा भी आपको यहाँ पे स्लाइड पे दिखाई दे रहा होगा। सबसे पहले स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन, यानी कि स्टेशनरी एक्सिस के अबाउट रोटेशन, ठीक। स्थानांतरीय अक्षों के परितः घूर्णन, यानी कि मूविंग एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट अगर रोटेशन हो रहा है तो, और घूर्णीय अक्ष के परितः, यानी कि जिस अक्ष के परितः वस्तु घूम रही है वो अक्ष भी घूम रही है। तो ये तीन प्रकार के हैं। मुख्यतः हमें जो पढ़ना है अपने कक्षा ग्यारह में या नीट या iitjee की प्रिपरेशन में, वो दो हैं। वो पहली दो कौन कौन सी है? स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन तथा स्थानांतरीय अक्ष के परितः घूर्णन। इन दोनों को ही बच्चों हमें पढ़ना है अभी। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन। जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा कि एक व्हील है, एक पंखा है। अब देखो पंखा जिस अक्ष, देखो पंखा के जितने भी आपके कण हैं वो गति में है, ROTAIONAL MOTION में है, उनका जो केंद्र है वो जो पंखा की जो रॉड होती है ना उसी पर स्थित होते हैं। तो इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन ये हो गया।
लेकिन क्या ये रॉड ऐसा थोड़ी है कि पंखा आपके घर के कमरों के हर एक कोने में जा जाके ऐसे गोल गोल घूम के आता है। पंखा तो छत पे फिक्स रहता है, अपना निश्चित स्थान पर रहता है, तो उसकी रॉड तो फिक्स रहती है। हम पंखे की धीमी गति की बात कर रहे हैं। कई बार ऐसा होता है कि पंखा बहुत तेजी से होता है तो उसकी रॉड भी गोल गोल घूमने कर लगती है, हम उस चीज की बात नहीं कर रहे हैं। या फिर मैं कहूं जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा साइकिल का पहिया, अगर साइकिल एकदम सीधी चल रही है तो उसकी रॉड देखना आप क्या होता है, साइकिल सीधी नहीं चल रही बच्चों। यहाँ पे थोड़ा सा मैं परिवर्तन करना चाहूंगा, साइकिल आपकी स्टैंड पे खड़ी है, देखा होगा बाईस इंची की साइकिल होती है गांव में, बहुत सारी हमें देखने को मिल जाती है पुरानी साइकिल। तो क्या करते हैं बच्चे, साइकिल को स्टैंड पे लगाया, उसका पहिया गोल गोल घुमाने लगा, तो उसका अक्ष जो है वो स्टेशनरी है। जब वो उसका अक्ष यानी कि जो एक्सिस है वो स्टेशनरी है, तो पहिया उसके चारों तरफ, पहिया पे जितने भी कण है उसके चारों तरफ घूमने लगते हैं। तो इस प्रकार की गति को हम कहते हैं स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन, जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है स्लाइड में। अब देखो इस गति में क्या होता है थोड़ा सा जान लेते हैं बच्चों। तो देखो बच्चों, इस गति में क्या होता है कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये वो आपकी अक्ष है जिसके चारों तरफ, ये मान लेते हैं एक अक्ष है, एक्सिस ऑफ रोटेशन है, और ये बॉडी है, ये बॉडी आपकी रोटेट कर रही है, ये आपकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है यानी कि घूर्णन अक्ष है, ये आपकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है बच्चों। ठीक है बेटा, तो ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है जिसके चारों तरफ वस्तु गोल गोल घूम रही है। तो यहाँ पर जितने भी इस वस्तु के कण जो इस अक्ष पर स्थित नहीं है वो तो गोल गोल घूम रहे हैं, लेकिन जो वस्तु जो वस्तु के कण हैं जो इसके अक्ष पर स्थित हैं जैसे, वो आपके स्थिर अवस्था में रहते हैं। तो यदि घूर्णन अक्ष पर स्थित दृढ़ वस्तु के कण स्थिर अवस्था में है, वो गति में नहीं है, तो हमारी अक्ष भी गति में नहीं होगी। तो इस प्रकार की घूर्णन गति को कहते हैं स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन गति। देखो एकदम सीधी सी है कि बॉडी आपकी ऐसे गोल गोल घूम रही है। अब देखो मान लो इसके केंद्र से निकलने वाली बच्चों, इसके जो बीच सेंटर है जिसके चारों तरफ ये घूम रहा है, एक्सिस ऑफ रोटेशन पे जितने भी कण स्थित होंगे वो तो भाई साहब क्या क्या वो कहीं जा रहे हैं, क्या उनका विन्यास परिवर्तित हो रहा है? नहीं, बिल्कुल नहीं हो रहा, उनका ओरिएंटेशन चेंज नहीं हो रहा है।
तो हम कहेंगे कि इस अक्ष पर स्थित सभी जितने कण हैं, बहुत छोटे छोटे से कण हैं, वो आपके मोशन में है नहीं। तो अक्ष आपकी कैसी है, स्थिर है। तो अगर स्थिर अक्ष है तो जो घूर्णन गति है वो कैसी हो गई, स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन गति। ये समझ में आया, एकदम आसान है। अब जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पर पंखे की घूर्णन गति है, ये कैसी है आपकी, स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन गति। पंखा याद रखिएगा, इस एग्जाम्पल में जो आपकी पंखे की रॉड है वो एकदम फिक्स्ड है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कि पंखा देखिए चल रहा है और आपकी जो इसकी रॉड है वो बच्चों कैसी है, फिक्स्ड है, तो वो घूम नहीं रही है। तो हम इस प्रकार की गति को क्या कहेंगे, स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन गति। आगे देखते हैं बच्चों नेक्स्ट स्लाइड में, स्थानांतरीय अक्ष के परितः घूर्णन गति, यानी कि आपकी मूविंग एक्सिस है। अब ये कैसे हो सकता है, मान लीजिए आप साइकिल चला रहे हैं, तो साइकिल का पहिया जिस अक्ष के चारों तरफ घूमता है वो अक्ष भी तो आगे की तरफ बढ़ रही होती है बच्चों। तो इस प्रकार की हम गति को कहते हैं स्थानांतरणीय अक्ष के परितः घूर्णन गति। तो इस वाली गति में बड़ा ध्यान से समझने वाली चीज है, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे आपको स्लाइड में भी दिखाई देगा, जैसे साइकिल का पहिया चल रहा है तो जिस अक्ष के परितः ये घूम रहा है वो अक्ष भी चल रही है। तो साइकिल के पहिए की थोड़ा सा हम ध्यान से समझ लेते हैं चीजों को। ये आपका रोलिंग मोशन भी कहलाता है और लौटनी, इसे हिंदी में कहते हैं लौटनी गति। तो ये आपका है, पहिया घूम रहा है। अब ध्यान से समझिएगा कि ये अक्ष भी चल रही है और इस अक्ष के चारों तरफ पहिया घूम भी रहा है। अगर इस अक्ष के ऊपर हम बैठ जाएं, यानी कि मैं अपना निर्देश फ्रेम ओ पर स्थित कर लूं, यदि निर्देश फ्रेम बिंदु ओ पर हो तब क्या होगा बच्चों, बिंदु ओ पर हो तब क्या होगा, तब तब मैं अगर पहिए को देखूं, पहिए पे स्थित कोई भी कण को देखूं तो मुझे दिखेगा वो केवल घूर्णन गति में है, यानी कि केवल वो गोल गोल घूम रहा है। अगर मैं कहां बैठ के देखूं, ओ पर देखूं, तो ऐसे ही होता है ना कि जैसे कि हम बैलगाड़ी में बैठे हैं, या फिर अब तो बैलगाड़ी <laughs> चलती नहीं है, या हम साइकिल पे बैठे हैं और कोई चला रहा है, हम पीछे से पहिए को देखें तो हमें दिखाई देता है अच्छा पहिया जो है केवल गोल गोल घूम रहा है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति बाहर से खड़े होकर देखे तो उसे क्या दिखाई देगा कि पहिया का जो ये अक्ष है या सेंटर है ये आगे की तरफ भी बढ़ रहा है, पहिया गोल गोल भी घूम रहा है। तो हम कह सकते हैं कि जो आपकी ये लौटनी गति है यानी कि रोलिंग मोशन है, ये सुपर पोजीशन है। एक तो ट्रांसलेटरी मोशन का, दूसरा ROTAIONAL MOTION का, या इसे मैं हिंदी में बोलूं तो ये अध्यारोपण है। किन दो चीजों का, एक तो आपका किसका हो गया स्थानांतरण गति, दूसरा क्या हो गया ROTAIONAL MOTION यानी कि घूर्णन गति का। तो यही बात हमने यहाँ पे सीखी है।
कि स्थिर धुरी के परितः घूर्णन में आपकी क्या हो रहा है, एक तो स्थानांतरण भी हो रहा है, साथ साथ आपका घूर्णन भी हो रहा है। तो यही चीज हमें यहाँ पे बच्चों समझ में आती है। तो ये पृथक गतियों का अध्यारोपण है। अब बच्चों देखेंगे घूर्णन अक्ष के परितः घूर्णन। यहाँ पे तो बड़ा घूर्णन घूर्णन हो गया। मैं टाइटल फिर से लिख देता हूं, घूर्णन अक्ष के परितः घूर्णन। ठीक है, अब जरा थोड़ा एग्जाम्पल समझो कि जैसे ये अपने सूरज है, थोड़ा सा सूरज बेटा बन गया है सूरज गोला की जगह, ये रहा सूरज अपना सन, और इधर सन के चारों तरफ प्लेनेट इसके घूम रहे हैं। मैं अर्थ की बात कर लेता हूं, ये अपनी अर्थ है, अर्थ भी इलेप्टिकल ऑर्बिट में घूमती है। हम इसे अभी जो है मान लेते हैं ये हमारी आ, कुछ इस तरीके की ऑर्बिट में घूम रही है, इलिप्टिकल ऑर्बिट थोड़ा थोड़ा बनाने की कोशिश करी है मैंने। तो देखो बच्चों, ये अर्थ जो है अपनी अपनी एक्सिस पे भी घूम रही है, यानी कि अपने अक्ष पे भी घूम रही है ऐसे करके, लेकिन अर्थ की अक्ष भी तो सूर्य के चारों तरफ गोल गोल घूम रही है। तो जो ये अक्ष है ये घूर्णन अक्ष हो गई, और इसी घूर्णन अक्ष के परितः अर्थ भी घूम रही है। एकदम आसान है ना समझना कि देखो अर्थ जो है सूरज के चारों ओर चक्कर लगा रही है और अपनी धुरी पे भी घूम रही है। तो अर्थ जो है, अर्थ ऐसे घूम रही है और ऐसे ऐसे चल रही है, यानी कि अर्थ की जो ये है ये भी तो गोल गोल ही घूम रही है। तो ये है कि आपका एक बच्चों एग्जाम्पल हो गया घूर्णन अक्ष के परितः घूर्णन। एक और गति समझते हैं, जैसे लट्टू आपने कभी छोड़ा, लट्टू ऐसे करके छोड़ देते हैं हम लोग, तो लट्टू ऐसे ऐसे गोल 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 आपका ऐसे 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 करके गोल गोल घूम रहा होता है। ठीक है, लट्टू का जो एकदम सेंटर होता है वो ऐसे ऐसे गोल गोल घूम रहा होता है, साथ ही साथ लट्टू पूरा का पूरा उस सेंटर के अबाउट ऐसे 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 घूम रहा होता है। तो इस प्रकार की गति को हम कहते हैं घूर्णन अक्ष के परितः घूर्णन। बच्चों ये अपने सिलेबस में नहीं है, ये मतलब इसका जितनी भी चर्चा है इस सिलेबस से बाहर की हो जाएंगी, तो इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। हमारे लिए मुख्यतः दो इंपॉर्टेंट है, पहली हो गई स्थिर अक्ष के परितः घूर्णन, दूसरी हो गई स्थानांतरणीय अक्ष के परितः घूर्णन। इन्हीं दो की हम चर्चा करेंगे, बाकी जो डिटेल में होंगी बातें वो नेक्स्ट लेक्चर में होंगे। अभी के लिए मैं चलता हूँ, जय हिंद।